हेलो फ्रेंड, मैं Priya स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो चलिए आज की वीडियो में फोर से फाइव ईयर की बच्ची के लिए पार्टी वियर ड्रेस की cutting and stitching share करने वाली हूँ। तो आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम पेपर पे इसे समझ लेते हैं कि कैसे हमें कटिंग करना है। तो gharara का लेंथ रहेगा छब्बीस इंच और कमर है हमारा अट्ठाईस इंच। तो अपर पार्ट का लेंथ रहेगा हमारा इलेवन इंच। तो छब्बीस में से हमें इलेवन इंच को माइनस करना है। तो छब्बीस में से हमें माइनस करना है तो आ रहा है हमारा पंद्रह इंच। अब पंद्रह इंच में हमें दो से भाग करना है, क्योंकि हम दो लेयर में बना रहे इसमें दो से भाग करना है। और थ्री लेयर में बनाना रहता तो हमें तीन से भाग करना रहता। तो हम दो से भाग करने पे हमारा आ रहा है seven point five inch. Seven point five में हमें वन इंच मार्जिन के लिए रख लेना है तो आएगा एट पॉइंट फाइव इंच। तो हमारा first layer eight point five inch रहेगा और सेकेंड लेयर eight point five inch रहेगा। वन इंच हमें मार्जिन के लिए रख लेना है क्योंकि हाफ इंच हमारा इस तरफ जाएगा और हाफ इंच हमारा नीचे की तरफ जाएगा, तो हमें वन इंच मार्जिन के लिए रख लेंगे। इसी फार्मूले से आप किसी भी मेजरमेंट के gharara के लेंथ निकाल सकते हैं।
तो सबसे पहले अपर पार्ट की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में इस तरह रख लेंगे। नेफा के लिए हमें टू इंच पे मार्क कर लेना है। उसके बाद लेंथ इलेवन इंच लेंगे। क्रोच लेंथ रहेगा नाइन पॉइंट फाइव इंच। इसी तरह नाइन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लेंगे और इस तरह निशान लगा लेंगे। उसके बाद हमें कमर की मार्किंग करना है कि कमर हमारा ट्वेंटी एट इंच है तो ट्वेंटी एट इंच में हम फोर से डिवाइड कर, करेंगे तो, तो आएगा हमारा सेवन इंच। तो सेवन इंच में वन इंच लूजिंग के लिए रख लेंगे। उसके बाद नीचे की तरफ हमें एट पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लेना है और इसके बाद हमें कटिंग कर लेना है। अब फैब्रिक को इस तरह खोल लेंगे और क्रॉच लेंथ की तरफ हमें सिलाई लगा लेना है। इसी तरह दूसरी साइड भी हमें सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमारा सिलाई लग चुका है। उसके बाद अब लेयर की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में इस तरह रख लेंगे और एट पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे। इसी तरह पूरे पे एट पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लेना है और इस तरह निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद अब इसे हमें कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद अब फर्स्ट लेयर के ऊपर सेकेंड लेयर को इस तरह रखेंगे और ये सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद छोटी छोटी चुनटें लगा लेंगे पूरे पे।
उसके बाद अपर पार्ट को इस तरह रखेंगे और जो हमने चुनौती तैयार किया था उसे इसी के ऊपर इस तरह रख कर और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेंगे। तो देखिए हमारा फर्स्ट लेयर तैयार हो चुका है। उसके बाद अब सेकेंड लेयर को रेडी करेंगे। अब फैब्रिक को इस तरह रख लेंगे और उसके बाद सेकेंड लेयर को इसी के ऊपर इस तरह रखेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है। तो देखिए हमारा फर्स्ट लेयर और सेकेंड लेयर दोनों लेयर तैयार हो चुका है। उसके बाद हमें सिलाई लगाकर अटैच कर लेना है। उसी तरह दूसरी लेयर को भी सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमारा सिलाई रख चुका है। उसके बाद फैब्रिक को इस तरह रखेंगे और एक रैस लेंगे और जहाँ हमने सिलाई है वहीं पे रैस को लगा लेना है। इसी तरह दूसरी साइड भी सिलाई के ऊपर ही हमें रैस को अटैच कर लेना है। तो देखिए हमारा रैस लग चुका है। अब साइड से सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। अब लाइनिंग की फैब्रिक को डबल लेयर में फोल्ड करेंगे, उसके बाद फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। अब ऊपर के साइड हमें टू इंच पे मार्किंग कर लेना है नेफे के लिए और नीचे से क्रोच लेंथ पे हमें मार्किंग करना है नाइन पॉइंट फाइव इंच पे। मेन फैब्रिक पे जो मार्किंग हमने किया था सेम अब इस पर भी उसी तरह मार्किंग कर लेना है और नीचे की तरफ एट इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह निशान लगा लेंगे। उसके बाद अब कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमारा कटिंग हो चुका है। उसके बाद साइड से हमें सिलाई लगा लेना है और नीचे के साइड भी मोहरी की तरफ हमें हाफ इंच फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमारा रे, रेडी हो चुका है। अब फैब्रिक को इस तरह खोल लेंगे और मोहरी की तरफ हमें सिलाई लगा कर अटैच कर लेना है। और फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। उसके बाद मेन फैब्रिक को इस तरह रख लेंगे और मेन फैब्रिक के अंदर इनर फैब्रिक को इस तरह डालेंगे।
इस तरह डालने के बाद और कमर के साइड पे हमें सिलाई लगा कर अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमारा सिलाई लग चुका है। फैब्रिक को हाफ इंच फोल्ड करेंगे पहले, उसके बाद हमें वन इंच फोल्ड कर लेंगे। दो इंच हमें छोड़ देना है ताकि हम रास्ते इसमें लगा सकें। तो देखिए हमारा gharara बनकर रेडी हो चुका है। उसके बाद अब फ्रॉक की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में इस तरह रख लेंगे और टॉप पार्ट का लेंथ रहेगा टेन पॉइंट फाइव इंच और नेक का विड्थ रहेगा टू इंच और वन इंच पे इस तरह मार्क कर लेंगे और हार्मोन के साइड फाइव इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह निशान लगा लेंगे और गोलाई का शेप दे देंगे इस तरह। उसके बाद फिटिंग की मार्किंग करेंगे। आपका जो भी फिटिंग है उसमें फोर से डिवाइड कर लेंगे तो आपका फिटिंग निकल आएगा और वन इंच मार्जिन के लिए रख लेंगे। नेक का लेंथ रहेगा थ्री पॉइंट्स पे इस तरह मार्क कर लेंगे और एक चौकोर नेक डिजाइन ड्रॉ करेंगे और गोलाई का शेप दे देंगे इस तरह। उसके बाद अब इसे कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमारा कटिंग हो चुका है। मेन फैब्रिक पे इसे इस तरह रख कर कटिंग कर लेंगे। और बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को डबल लेयर में इस तरह फोल्ड करेंगे और इस कोना को उठाकर इस तरह रख लेंगे। चारों तरफ से सेट कर लेंगे और कोना पे टेप रखते हुए नाइन इंच पे मार्क कर लेंगे। उसके बाद अब टेप को इलेवन इंच पे रखते हुए लेंथ की मार्किंग करेंगे। लेंथ हमारा रहेगा रहेगा ट्वेंटी थ्री इंच। इसी तरह पूरे पे ट्वेंटी थ्री इंच पे मार्क कर लेंगे और उसके बाद कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमारा कटिंग हो चुका है। अब स्टिचिंग करेंगे। इसके बाद इस तरह की पट्टी तैयार कर लेंगे और दोनों फैब्रिक के बीचों बीच में इसे इस तरह रख लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई ध्यान से लगाएंगे कि साइड से हमारा कपड़ा को स्टिच ना हो। कपड़ा को बीच में रखते हुए हमें सिलाई लगा लेना है। इसी तरह दूसरी साइड भी एक पट्टी को बीच में रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद छोटी छोटी कटे लगा लेंगे पूरे गले पे। उसके बाद अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद भी इस फिनिशिंग के लिए सिलाई पे सिलाई लगा लेंगे।
इसी तरह पूरे पे सिलाई लगा कर अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमारा रेडी हो चुका है। अब बैक पार्ट पे भी सिलाई लगा लेंगे। बैक पार्ट के नीचे फ्रंट पार्ट को इस तरह रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हमें ध्यान से लगाना है ताकि हमें पट्टी पे सिलाई नहीं लग सके। और इस तरह पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद छोटी छोटी कटे लगा लेंगे पूरे पे। कटे लगाने के फिनिशिंग अच्छी तरीके से आती है। उसके बाद बैक पार्ट पे भी हमें सिलाई लगा कर अटैच कर लेंगे पूरे पे। अब एक रैस लेंगे और इस तरह लगा लेंगे। रैस के दोनों किनारों पे सिलाई लगा कर अटैच कर लेंगे। इसी तरह दूसरी साइड भी रैस लगा लेना है। उसके बाद एक और रैस लेंगे और गले पे इस तरह लगा लेंगे। तो देखिए हमारा रैस लग चुका है। तो देखिए फ्रेंड, हमारा टॉप पार्ट रेडी हो चुका है। अब बॉटम पार्ट को इस तरह रखेंगे इसी के ऊपर और सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद लैस लेंगे और अंदर की फैब्रिक को ऊपर के साइड रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। लैस के दोनों किनारों पे सिलाई लगाकर अटैच करेंगे। तो देखिए हमारा लैस लग चुका है। अब नीचे के साइड भी हमें लैस को लगा लेना है। अब साइड से हमें सिलाई लगा लेंगे फिटिंग के लिए।
और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेंगे। इसी तरह दूसरी साइड भी हमें फिटिंग के लिए एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारा पार्टी वियर ड्रेस बनकर रेडी हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड, अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह के वीडियो एनी टाइम अपलोड होते रहेंगे। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय।